Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉडी ऑर्डर यानी ऑफेंसिव पर्सपिरेशन के बारे में, मतलब पसीने से आने वाली बदबू की समस्या के बारे में। तो पहले हम जानते हैं कि जो पसीने की बदबू होती है इसके होने का कारण क्या होता है। तो फ्रेंड्स, हमारे शरीर में जो स्वेट ग्लैंड्स होते हैं वो दो तरह के होते हैं जिनसे पसीना निकलता है या पसीना बनता है। वो दो ग्लैंड्स होते हैं, एक्राइन ग्लैंड और एपोक्राइन ग्लैंड। जो एक्राइन ग्लैंड होते हैं ये आपके पूरे शरीर में होते हैं और पूरे स्कैल्प में, हाथ में, स्पेशली सिर्फ ये छोड़कर, ये पार्ट छोड़ करके, यानी पाम एंड सोल्स छोड़ करके ये पूरी बॉडी पार्ट में आपके होते हैं। दूसरे जो ग्लैंड होते हैं उसको हम बोलते हैं एपोक्राइन ग्लैंड, जो कि आपके हेयरी एरिया में होते हैं, यानी स्कैल्प में हो सकते हैं, आर्म पिट्स में हो सकते हैं या प्यूबिक एरियाज में होते हैं। यही दोनों ग्लैंड्स होते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं पसीना बनाने के लिए। जो एक्राइन ग्लैंड होता है यानी जो पूरे शरीर में पाया जाता है, सारे रोम छिद्रों में पाया जाता है, उसका जो पसीना होता है पूरी तरह से वाटरी होता है। लेकिन जो एपोक्राइन होता है जो आपके स्कैल्प यानी हेयरी एरियाज में होता है, उसमें पानी के साथ साथ ऑयल की क्वांटिटी भी होती है। ये दोनों कंबाइन करके पसीना बनाते हैं और इसमें किसी भी तरह की स्मेल नहीं होती है। स्मेल तब होती है अगर आपके पसीने में बैक्टीरिया और फंगस ग्रो करने लगते हैं। और बैक्टीरिया और फंगस ग्रो करने के कई रीजंस हो सकते हैं, जिसमें आपको रीजंस होते हैं कि आपने जो कपड़े पहने हैं वो कॉटन के नहीं हैं, जिसमें ब्रीदिंग पॉसिबल नहीं हो पा रही है, बार बार आप सेम कपड़े पहन लेते हैं जिसमें इन्फेक्शन ऑलरेडी हुआ है, या आप ऐसी जगह पे काम करते हैं जहाँ पे पूरी तरह से वेंटिलेशन नहीं है, या आप ऐसी कोई चीज़ खाते हैं, बहुत ज़्यादा स्पाइसी चीज़ें लेते हैं या अदरक और लहसुन वगैरह वाली चीज़ें लेते हैं, अल्कोहल लेते हैं, स्मोकिंग करते हैं, तो ये सारे रीजंस हो सकते हैं जिसके कारण आपके पसीने में बदबू आ सकती है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट और कुछ गंभीर रीजंस भी होते हैं पसीने में बदबू आने के, जो बहुत परसिस्टेंट होते हैं। हम सबको कभी ना कभी पसीने में बदबू आती है, लेकिन अगर किसी को लगातार साल दर साल पसीने में बदबू आती ही रहती है तो कुछ गंभीर समस्या की तरफ इंडिकेट कर सकता है। जैसे कि अगर रॉटन एग जैसी बदबू आती है, सड़े हुए अंडे जैसी बदबू आती है, तो लीवर की कोई समस्या हो सकती है। या अगर बहुत तेज़ बदबू आती है जिसको हम बोलते हैं पंजेंट ऑर्डर अगर आता है तो किडनी की कोई समस्या हो सकती है। हाइपर थायराइड जिसके अंदर बहुत पसीना निकलता है और साथ में पसीने में बदबू भी हो सकती है, मतलब आपका थायराइड ग्लैंड बहुत ओवर एक्टिव हो गया है। या डायबिटीज़ या ओबीज़ लोग जो होते हैं जिनके अंदर जो इंडेक्स होता है बॉडी मास इंडेक्स वो बहुत ज़्यादा होता है, तो उनके अंदर भी ज़्यादा पर्सपिरेशन या फाउल स्मेल की प्रॉब्लम ज़्यादा देखी जाती है।
और जो डायबिटिक्स होते हैं उनकी जो स्मेल होती है फ्रूटी स्मेल होती है, एसीटोन लाइक स्मेल होती है जो डायबिटिक्स होते हैं, जिसमें शुगर अगर बहुत हाई हो, हो गई है, जिसको हम बोलते हैं डायबिटिक कीटो एसिडोसिस की कंडीशन अगर हो गई है तो बहुत फ्रूटी से स्मेल आती है एसीटोन के कारण, तो डायबिटीज़ के केसेस में ऐसी स्मेल देखी जाती है। यह होता है बहुत ही क्रॉनिकली अगर आपकी बॉडी में ऑर्डर रहता है। अब हम बात करते हैं कि इसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे और साथ में मैं बताऊंगी कुछ इंपॉर्टेंट homeopathic medicine, क्योंकि फ्रेंड्स जो बॉडी ऑर्डर होता है इसका सिर्फ सुपरफिशियल ट्रीटमेंट ले लेना सफिशिएंट नहीं होता है, क्योंकि जो अंदर से रीज़न बन रहा है कि आपको पसीने के अंदर बदबू आ रही है, उस रीज़न को ख़त्म करने के लिए इंटरनल ट्रीटमेंट ही लेना पड़ेगा। ऊपर से अगर आप अपनी बॉडी को हाइजीन में रखते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, धुले हुए साफ़ सुथरे और सन में सूखे हुए कपड़े पहनते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है कि आपको बॉडी ऑर्डर की समस्या कम हो सकती है। इसके अलावा आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना है, क्योंकि अगर आप पानी पियेंगे तो आपके जितने भी पोर्स होते हैं वो पस्पायर कर पाएंगे, पसीना ज़्यादा से ज़्यादा बनेगा और जो भी बैक्टीरिया या फंगस उस पर ग्रो कर रहे होंगे वो निकलते रहेंगे। पानी ज़्यादा पीना है, डिहाइड्रेशन से बचना है, मतलब शरीर में आपके पहले से ही जो पानी है उसको सूखने से आपको बचाना है। साथ के साथ कॉटन वाले कपड़े पहनने हैं, जिसमें काफ़ी पतले कपड़े जो होते हैं, ब्रीदेबल जो फैब्रिक होता है उसको आपको पहनना है। इसके अलावा एक होम टिप के बारे में बता देती हूँ। वो होम टिप है, अगर आप नहाने के लिए पानी में थोड़ा सा फिटकरी डाल करके नहाते हैं, जिसको हम इंग्लिश में एलम बोलते हैं, साथ के साथ अगर आप बेकिंग सोडा, जो मीठा सोडा होता है खाने वाला, चाहे आप फिटकरी डाल सकते हैं, चाहे आप बेकिंग सोडा डाल सकते हैं। अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो एक चम्मच चम्मच बेकिंग सोडा आप एक बाल्टी में डाल करके नहा सकते हैं। और एलम की बात करें तो इतना सा एलम ले सकते हैं, करीब 10 ग्राम एलम हो सकता है, तो आप उसको यूज़ कर, कर सकते हैं और उससे नहा सकते हैं। इससे जो पूरी बॉडी में जितना भी बैक्टीरिया या फंगस ग्रो कर रहा होगा, इवन पोर्स को भी क्लीन करता है। जो क्लॉग्ड पोर्स होते हैं, यानी जो पसीने के कारण आपके डर्ट और पॉल्यूशन के कारण पोर्स जो है वो ब्लॉक्ड अप हो जाते हैं, उसको भी खोलने में हेल्प करता है। तो हफ्ते में एक बार आप इस पानी से नहा करके देखेंगे तो बहुत इफेक्टिवली आपके पसीने से आने वाली बदबू, जिसके कारण ना सिर्फ आप परेशान होते हैं बल्कि आपके साथ रहने वाले भी परेशान होते हैं, उससे आपको निजात मिलेगी। अब मैं ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हुए बताने वाली हूँ उन इंपॉर्टेंट homeopathic medicine के बारे में जो इंटरनली आप ले सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है पसीने के दुर्गंध को दूर करने के लिए। पहली मेडिसिन की बात करते हैं। पहली मेडिसिन सबसे पॉपुलर homeopathic medicine है सल्फर। सल्फर हम वहाँ पर देते हैं जहाँ पर आपको पसीने की जो बदबू आती है बहुत ज़्यादा पसीने के साथ आती है, पसीना भी ज़्यादा आ रहा है आपको, बदबू भी बहुत ज़्यादा आ रही है और पेशेंट का जो जहाँ जहाँ पे पसीना निकलता है वहाँ वहाँ से खुजली मचती है, एक्रिडिटी बहुत ज़्यादा बनी होती है। तो सल्फ़र, हर सल्फ़र में जो भी डिस्चार्जेस होते हैं काफ़ी ज़्यादा एक्रिड होते हैं। एक्रिड का मतलब हुआ कि खुजली मचाने वाले, जलन वाले। तो अगर ऐसे सिम्टम्स मिलते हैं तो वहाँ पे सल्फ़र थर्टी आप ले सकते हैं। सल्फ़र थर्टी की चार चार बूंदें दिन में दो बार, दिन में तीन बार आप ले सकते हैं।
नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं जो कि बहुत इफेक्टिव है ये पर्सपिरेशन को ख़त्म करने के लिए, फाउल स्मेल को ख़त्म करने के लिए, वो है सोराइनम। सोराइनम हमको तब देनी है जब आपने सल्फर लिया, उसके बाद आपको उतना आराम नहीं मिला, तब आप सोराइनम दे सकते हैं। सोराइनम के अंदर पेशेंट बहुत ज़्यादा ठंड महसूस करता है। कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जो गर्मियों में भी एकदम कवर करके रखते हैं, पूरा फुल कपड़े पहनते हैं, इवन कैप भी लगा लेते हैं, सॉक्स भी पहन लेते हैं, बहुत ज़्यादा ठंडा महसूस करते हैं। हर पेशेंट, हर इंसान फ़ैन चला करके रह रहा है और वो ब्लैंकेट ओढ़ के रहता है, उसको एक्सट्रीम ठंड लगती है और उसकी जो स्मेल होती है पसीने की वो ऐसी होती है जैसे सड़े हुए मांस की तरह, बहुत ही ज़्यादा फाउल स्मेल जिसमें से आती है वो होता है सोराइनम। तो अगर ऐसी स्मेल आती है, पेशेंट बहुत चिली महसूस करता है, तब उन केसेस में हम सोराइनम दे सकते हैं। सोराइनम को आपको थर्टी पोटेंसी में चार चार बूंदें दिन में दो बार, दिन में तीन बार ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं और नेक्स्ट मेडिसिन है हिपर सल्फ। हिपर सल्फ के अंदर बहुत ज़्यादा एक्सेसिव पर्सपिरेशन की प्रॉब्लम होती है, पसीना बहुत ज़्यादा आता है और बहुत ज़्यादा पंजेंट होता है। पंजेंट मतलब दूर से ही पता चल जाता है, एकदम तीखी सी स्मेल आती है, तेज स्मेल आती है पसीने की, और पेशेंट को जितना पसीना आता रहता है उतने से भी उसको आराम नहीं मिलता है। सोराइनम जो कि मैंने इसके पहले मेडिसिन बताई, उसमें होता है कि पसीना आने के बाद पेशेंट काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स महसूस करता है, बॉडी एकदम ठंडी हो जाती है, उसको अच्छा महसूस होता है। इसमें पसीना निकलता रहता है, निकलता रहता है, पूरा शरीर उसका भीग जाता है और साथ के साथ जो एक्सिलाज होते हैं वहाँ पर इतना पसीना आता है कि जो कपड़े हैं उसमें येलो स्टेन पड़ जाता है, पीला रंग आ जाता है। उस केसेस में भी हम हिपरसल्फ देते हैं। पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा है, बहुत पंजेंट स्मेल है, पसीना दाग छोड़ रहा है, ये सारे सिम्टम्स अगर मिलते हैं तो अब आपको देना है हिपरसल्फ, और हिपरसल्फ को आपको थर्टी पोटेंसी में ही लेना है और चार चार बूंदे दिन में तीन बार आप ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है पेट्रोलियम। पेट्रोलियम वही पेट्रोलियम जेली यानी वैसलीन जो आप लगाते हैं उसी से बनने वाली ये homeopathic medicine है। और इस मेडिसिन में आपकी जो स्किन होती है बहुत अनहेल्दी होती है, हमेशा क्रैक्स पड़ते रहते हैं, स्पेशली ये जो पार्ट्स होते हैं आपके फिंगर्स के, इसमें हमेशा क्रैक्स बने रहते हैं और सर्दियों में आपकी फिंगर्स काफ़ी सूज जाती हैं, उसमें रेडनेस आ जाती है, क्रैक्स पड़ जाते हैं। और ये पेशेंट काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और इनकी जो जो स्मेल होती है स्वेट की इतनी ज़्यादा ऑफेंसिव होती है कि अगर ये किसी रूम में एंटर करते तो सबको पता चल जाता है बदबू आने लगी है, बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव स्मेल होती है। तो ऐसे केसेस में हम पेट्रोलियम दे सकते हैं। पेट्रोलियम को भी हम थर्टी पोटेंसी में चार चार बूंदे दिन में तीन बार दे सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट मेडिसिन है सिलिशिया। सिलिशिया में क्या होता है कि जो पेशेंट होता है, स्पेशली छोटे बच्चों के अंदर अगर पसीना बहुत ज़्यादा आता है, सिर और पैर में पसीना भर भर के आता है और बहुत ज़्यादा फाउल स्मेल रहती है, पसीने की स्मेल बहुत तेज़ रहती है और बच्चे को पैर धुलाने के बाद भी पसीना की बदबू जाती नहीं है और बच्चे बहुत ज़्यादा ठंड उनको लगती है, टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम उनको होती रहती है, तो ऐसे केसेस में हम सिलिशिया दे सकते हैं। सिलिशिया स्पेशली पैरों में अगर बदबूदार पसीना आता है उसमें ज़्यादा इंडिकेटेड होती है, तो सिलिशिया को भी हम थर्टी पोटेंसी में चार चार बूंदें दिन में तीन बार दे सकते हैं। अगर हम छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो दो दो बूंदें आप दिन में दो बार ही दें।
नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो ये मेडिसिन है दो मदर टिंचर्स का कॉम्बिनेशन, जो है मेंथा पिपरेटा का मदर टिंचर और क्लोरेनम का मदर टिंचर। इन दोनों मदर टिंचर्स को 10-10 बूंदे आपको लेना है और अगर जिस भी पार्ट में आपको बहुत ज़्यादा स्मेल आती है उस पार्ट में एक्सटर्नली आपको अप्लाई करना है। अगर आपके एपोक्राइन ग्लैंड ज़्यादा एक्टिव हैं, वहाँ से ऑफेंसिव हो रहे हैं, तो उस पार्ट को आप क्लीन कर सकते हैं। अगर आपके एक्राइन ग्लैंड यानी पूरे शरीर में जो ग्लैंड्स हैं वो बहुत ज़्यादा ओवर एक्टिव हैं, उसमें से बदबू आ रही है, तो आप इस पानी को, इस कॉम्बिनेशन को पानी में डाल करके नहा सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव कॉम्बिनेशन है और बहुत इफेक्टिवली आपकी फाउल स्मेल वाली जो कंडीशन उसको ठीक करती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन बताई हैं जो कि फाउल स्मेल यानी दुर्गंध वाले पसीने के लिए बहुत इफेक्टिव हैं, जो कि ना सिर्फ आपको किसी एम्बेरसमेंट और सेल्फ इमेज को जो कम करती है उससे आपको निजात दिलाती है, बल्कि अगर कोई कंडीशन आप जिससे सफ़र कर रहे हैं या किडनी की प्रॉब्लम है, लीवर की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ है या थायराइड है, तो उसकी भी जाँच की जाती है। तो अगर आपको ये पर्सपिरेशन यानी बदबूदार पसीने की शिकायत इन बीमारियों के कारण हो रही है तो उसका ट्रीटमेंट आपको लेना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये सारी मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी फाउल स्मेल और उसके homeopathic treatment के बारे में। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें। Wishing a very good health. Thanks for watching.